नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से jha ji kitchen's में। दोस्तों आज की जो रेसिपी है आप देख सकते हैं, बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही यम्मी रेसिपी बनने जा रही है। हर पार्टी की शान, हर दावत की जान। जी हाँ दोस्तों, क्रीमी वेज सैलेड। जी हाँ, क्रीमी वेज सैलेड बनाने जा रहे हैं हम आज। तो बिल्कुल घर में खाना बनाएँ और इस तरह का सैलेड बना के बिल्कुल पार्टी का सा एंजॉय करें। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आसानी से बनने वाली ये रेसिपी है और आसान तरीके से बनाइए, आसान चीज़ों से मिलने वाली चीज़ों से ये सैलेड बनने वाली है और खाने में बहुत ही गजब का स्वाद। अक्सर आपने पार्टियों में ये सैलेड देखा होगा और सोचा भी होगा कि आखिर ये कैसे बनता है, तो हम भी बनाएँ। तो जिन्हें आता है बनाना वो भी देखें और जिन्हें नहीं आता है बनाना वो बिल्कुल देखें और बनाएँ। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही गजब का स्वाद, अल्टीमेट स्वाद जिसे कहते हैं ना, अल्टीमेट टेस्ट, बिल्कुल उसी तरीका का ये बनने वाला है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, यहाँ मैंने एक खीरा ले लिया है और खीरे को बिल्कुल हम इसी तरीके से छील लेंगे दोस्तों और छील के इस तरीके से कट कर लेंगे। अगर आपके खीरे में बीज हैं तो उन बीज को साफ़ कर लें आप, बीज से कट लगा के बीज को निकाल दें और इसी तरीके से हम अपने सारे खीरे को कट कर लेंगे। और बाकी के वेजेस भी मैं आपको दिखाती हूँ। सभी वेजेस को छील के कट कर लेंगे और हम तैयार करेंगे एक बहुत ही क्रीमी, बहुत ही टेस्टी, यम्मी वेज सैलेड। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने, क्रीमी वेज सैलेड, जो कि बहुत आसान तरीके से आपको मैं बताने जा रही हूँ, जो कि पलक झपकते ही हम बना लेंगे। घरों में हम मोस्टली जनरली खीरे और प्याज को काट देते हैं, खीरा प्याज टमाटर काट देते हैं और सलाद तैयार कर देते हैं। तो क्यों ना आज थोड़ा सा डिफरेंट बनाया जाए जिसमें अलग टेस्ट आए, अलग स्वाद आए। तो बिल्कुल इसी तरीके से देखिए, हम अपने खीरे को हमने काट लिया है और अब हम इसे अलग कर लेते हैं और चलते हैं हम अपने नेक्स्ट वेज पे। तो नेक्स्ट वेजिटेबल जो मैंने यहाँ पे लिया है वो लिया है गाजर। जी हाँ दोस्तों, तो गाजर को भी हम छील लेते हैं और उसके भी टुकड़े कर लेते हैं। बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़े हमें करने हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हम छील लेंगे अपने गाजर भी। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी ये सैलेड बनने वाला है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा देखें, क्योंकि अगर आपने वीडियो स्किप कर दी तो हो सकता है कुछ स्टेप्स आपके रह जाएं और आपका सलाद ठीक से ना बन पाए। तो ये देखिए, बने रहिए वीडियो में, पूरा देखिए। और वीडियो को मैं अगर आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए, इसको भी हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। और यहाँ देखिए, मैंने एक टमाटर भी ले लिया है और टमाटर के हम सारे बीज इस तरीके से निकाल लेंगे। जी हाँ दोस्तों, और यहाँ प्लेट में आप देख रहे हैं सभी सब्जियों की जो छीलन है वो है, तो इसे भी हम वेस्ट नहीं करेंगे दोस्तों। इसको हम एक पन्नी में रख देंगे और दो से तीन दिन इसको रखने के बाद हम अपने प्लांट्स में इसको डाल देंगे, जो कि एक बहुत ही अच्छा खाद बनके तैयार होता है और हमारे पौधों को काफ़ी अच्छा कर देता है। जी हाँ दोस्तों, तो इस तरह के वेजेस की पीलिंग जो होती हैं, इनको आप फेंके ना, इनको अपना प्लांट्स के लिए आप फर्टिलाइज़र के रूप में तैयार कर सकते हैं। बहुत अच्छा प्लांट में ये ग्रो देगा, शाइन देगा, फ्लावरिंग प्लांट्स में फ्लावर्स देगा। तो आप इस तरीके से इन चीज़ों को रीयूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, बीज निकालने के बाद हमने अपने सारे टमाटर भी बिल्कुल इसी तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है और कट करके हम फिर बनाते हैं अपना क्रीमी सलाद। जी हाँ दोस्तों, हम बनाएंगे आज अपना क्रीमी वेज सलाद। जी हाँ दोस्तों, ये जो सलाद है ना दोस्तों, ये खाने में जितना अच्छा है ना, हेल्दी भी ये उतना ही है। सलाद तो वैसे भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, न्यूट्रिएंट से भरपूर होता है और क्योंकि हम इसमें सारे सीजनल वेजेस डालते हैं तो ये बहुत ही हेल्दी हो जाता है और स्वाद तो पूछिए मत। बस अगर आपको स्वाद लेना है तो एक बार आप इस रेसिपी से ये सलाद बनाइए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने चुकंदर भी काट लिए हैं और प्याज भी काट लिए हैं। प्याज को हमें पानी में रखना है, थोड़ा सा नमक डाल के थोड़ी देर के लिए, ताकि जो प्याज का स्मेल है वो हट जाए। तो आप देख सकते हैं ये सारी सब्जियां हमने ले ली हैं। आपके पास अगर यहाँ पे स्वीट कॉर्न हो तो वो भी ज़रूर ले लीजिएगा। और ये देखिए यहाँ मैंने घर की मलाई से फ्रेश क्रीम, जी हाँ दोस्तों, घर की मलाई से फ्रेश क्रीम बनाऊंगी मैं। तो इसको थोड़ा सा हम दो चम्मच मैंने यहाँ पे क्रीम लिया है, इसको हम विस्क की हेल्प से फेंट लेते हैं और हमें थोड़ी देर ही फेंटने के बाद हमें एक फ्रेश क्रीम मिल जाता है। ये देखिए, ये बिल्कुल गाढ़ा थिक क्रीम बन गया है और इसी को हम यूज़ करने वाले हैं। तो है ना बिल्कुल घर में तैयार एकदम अच्छा सा टेस्टी सा पार्टी वाला वो सलाद जो हम जाते ही पार्टी में इस सलाद पे टूट पड़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल घर में बनाएंगे आज हम और जी भर के खाएंगे। कोई हमें टोकेगा नहीं कि आप ये इतना क्यों खा रहे हैं। खुद बनाएंगे, सबको खिलाएंगे, खुद भी खाएंगे। ये देखिए, ये क्रीम फॉर्म में आ गया है। थोड़ा सा ही मैंने इसे फेंटा है और बहुत ही बहुत ही बढ़िया क्रीम हमें मिल गया है मात्र दो चम्मच मलाई से। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी यहीं पे थोड़ी सी मेयोनीज़। जी हाँ दोस्तों, थोड़ी से हमें सिंपल मेयोनीज़ जो हम घर में यूज़ करते हैं उसी को हमें यूज़ करना है। आप देख सकते हैं अब इसको हम फेंट लेते हैं एक बार फिर से। ये देखिए, बिल्कुल मिक्स कर लेना है, कोई लंग्स नहीं रहने चाहिए। तो इसी तरीके से हम फेंट लेंगे दोस्तों। और जो हम इसको इस्तेमाल करने वाले हैं ना सलाद में, ये हमारे सलाद को ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगा। इतना अच्छा टेस्ट देगा ना कि आपका मन करेगा कि आज रोटी ना खा के भरपेट हम सलाद ही खा लेते हैं, क्योंकि न्यूट्रिशन तो है ही इसमें, हेल्दी तो ये है ही और खाने में भी बहुत जायकेदार है। तो आप सलाद खाकर ही रहने वाली हैं आज। जी हाँ दोस्तों, सभी मांग मांग के खाएंगे, बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आने वाला है ये सलाद, क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि पार्टियों में, दावत में जब हम जाते हैं तो हम इस सलाद को बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं। तो आज हम इस सलाद को एंजॉय करेंगे बिल्कुल घर में। तो यहाँ देखिए, ये मैंने थोड़ा सा काला नमक ऐड किया है। जी हाँ दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ मैंने काला नमक ऐड किया है। और यहीं पे हम ऐड कर देंगे, यहाँ पे थोड़ा सा हम ऑरिगेनो ऐड कर देंगे और थोड़ा सा हम ऐड कर देंगे यहाँ पे काली मिर्ची पाउडर। ये देख सकते हैं, इसको भी हम नमक डालने के बाद भी हम इसको थोड़ा सा अच्छे से चला लेते हैं दोस्तों, ताकि नमक भी जो है हमारे इस क्रीम में अच्छे से मिक्स हो जाए। बहुत बढ़िया सा ये हमें फेंटना है और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है। और यहीं पे हम मिला लेंगे थोड़े थोड़े से अपनी बाकी की चीज़ें भी, जो कि मैंने आपको बताया है। ये देखिए थोड़ा सा विनेगर डाला है हमने, वाइट विनेगर जो हमारे घरों में अक्सर मिलता है, तो थोड़ा सा ही मिलाना है दोस्तों इसमें। बहुत ही गजब का स्वाद आने वाला है हमारे इस हेल्दी क्रीमी सैलड में। तो आप भी एक बार ज़रूर बनाइएगा और इसका पूरा आनंद लीजिएगा। एकदम आपको पार्टी वाली फीलिंग आएगी कि आज आप पार्टी में ही गई हैं। तो इसके साथ आप बढ़िया बढ़िया एकदम पुलाव बनाएं, आप पूड़ियाँ बनाएं, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बनाएं घर में और ये सलाद रखें और बिल्कुल जायका लें आप पार्टी वाला। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने चुकंदर भी मिला दिया। सब सारी सब्जियों को हम अब अपने एक बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं। ये टमाटर, खीरा और गाजर हमने पहले मिला लिया था और देख सकते हैं आप बहुत ही अच्छा सा दिखने में ही कलर आ गया है और यकीन मानिए ये बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी होता है। तो यहाँ ही मैं अपने प्याज भी यहाँ पे निकाल लेती हूँ और अब प्याज में बिल्कुल भी स्मेल नहीं है तो हम इसे भी ऐड कर देते हैं यहीं पे।
और ये देख सकते हैं आप, जो तैयार किया हुआ हमारा पेस्ट है क्रीम और मेयोनीज़ का, तो उसको भी हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से हम अपने क्रीम और मेयोनीज़ के पेस्ट को भी ऐड कर देंगे और बाकी की चीज़ें भी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। दोस्तों देख सकते हैं आप कितना अच्छा सा कलर आने लगा है। तो ये देखिए, काली मिर्ची पाउडर थोड़ा सा ऐड किया है मैंने यहाँ पे, थोड़ा सा हमने यहाँ पे ऑरिगेनो और ऐड किया है और थोड़ा सा हम यहाँ पे स्वाद अनुसार सादा नमक ऐड करेंगे। जी हाँ दोस्तों, काला नमक हमने पेस्ट में ऐड किया था और यहाँ पे हम सादा नमक जो हम घर में खाते हैं वो थोड़ा सा हमको ऐड करना है। और यहीं पे हम ऐड कर देंगे यहाँ हरी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। और ये देखिए कलर कितना अच्छा सा आ गया है, बिल्कुल ललचाने वाला कलर आ गया है इसका। और इन सबको अब हम करते हैं मिक्स। ये देखिए नींबू का रस निचोड़ देंगे हम इसमें और बिल्कुल स्वाद के अनुसार ही निचोड़ेंगे। तो यहाँ मैंने आधा नींबू लिया है दोस्तों, आप अगर खट्टा पसंद करते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए गजब का स्वाद आने वाला है ना। इंग्रेडिएंट्स देख के ही आपको लग रहा होगा कि सलाद की तो बढ़िया बनने वाला है। ये देख सकते हैं आप। तो सभी मिश्रण को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और बहुत बढ़िया सा सलाद हमारा जो है बन के हो गया तैयार। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए बहुत अच्छे से हमें इसको मिक्स करना है। परफेक्ट तरीका एकदम क्रीमी यम्मी हेल्दी सलाद। जी हाँ दोस्तों, क्रीमी यम्मी और हेल्दी सलाद, बहुत बढ़िया। ये देखिए, देख देख के मुंह में पानी आने वाला सलाद है ना ये। तो अगर आपने नहीं बनाया है तो बिल्कुल इसी रेसिपी से आप अपने सलाद को बनाइए और पूरी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। तो ये देखिए करते हैं सर्व यम्मी टेस्टी और क्रीमी सलाद। जी हाँ दोस्तों, yummy tasty creamy veg salad, हर पार्टी की शान, हर दावत की जान, ये सलाद। तो एक बार आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा दोस्तों, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी, बहुत ही स्वादिष्ट सलाद हमारा बन के हो गया तैयार। तो ये देख सकते हैं आप। तो I hope आप भी इसको ज़रूर ट्राई करेंगे। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और अगर वीडियो पसंद आए तो एक कमेंट करके मुझे।